हेलो दोस्तों, अगर आपको चाट खाना पसंद है या फिर आप चाट लवर हैं तो एक बार इस katori chaat को ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही इजी है बनाना और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होता है। अगर आपने एक बार इस katori chaat को बना लिया तो आप इसके दीवाने हो जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट से इस katori chaat को बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, katori chaat बनाने के लिए जो हम कटोरी बनाएंगे वो हम बनाएंगे गेहूं के आटे से। यहाँ पे मैंने एक कप गेहूं का आटा लिया है। इसके साथ हम यहाँ पे तीन से चार बड़ा चम्मच के करीब सूजी डाल देंगे। आप कोई भी सूजी ले सकते हैं। इसमें हम नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, आधी छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे और इसके साथ मोइन के लिए मैं यहाँ पे दो बड़ा चम्मच ऑयल डाल रही हूँ। अच्छे से मोइन को हम यहाँ पे आटे में मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पे मैदा का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आधा आटा आधा मैदा ले सकते हैं। और मोइन डालने के बाद इस तरीके से आटे को बाइंड करेंगे तो ये अच्छे से बाइंड हो रहा है, यानी अच्छे से हमने इसमें मोइन डाला है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसके लिए हम बिल्कुल सख्त सा एक आटा लगा के तैयार करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से जो डो है हमें बिल्कुल सख्त सा चाहिए। अब हम इसे कवर करके पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ देते हैं ताकि जो आटा बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए। तो यहाँ पे लगभग पंद्रह मिनट हो गए हैं और आटे को एक बार हम मसल के थोड़ा सा स्मूथ कर लेते हैं। उसके बाद हम इसमें से छोटी-छोटी लोई तोड़ लेंगे। तो यहाँ पे आपको katori chaat के लिए जितनी बड़ी कटोरी का साइज़ बनाना है उसी के अनुसार आप यहाँ पे लोई तोड़ लें। तो सारा लोई हमने तोड़ लिया, एक लोई को लेंगे और बाकी को हम कवर करके रख देंगे। इसे हमें बेलना है। तो यहाँ पे देखिए, इसे बेलने के लिए आपको ना आटे की ज़रूरत पड़ेगी ना ही कोई ऑयल का। बहुत ही आसानी से ही आप इसे बेल सकते हैं क्योंकि जो आटा है हमने सख्त लगाया है। तो इस तरीके से हमने इसे पतला बेल लिया है। मैं यहाँ पे देखिए चार कटोरी ले रही हूँ, एक ही साइज़ का सारा कटोरी है। और यहाँ पे देखिए एक कटोरी हम लेंगे और इसे हम अच्छे से इसके ऊपर ऑयल अप्लाई करेंगे ताकि जब हम इसके ऊपर जो ये बेली हुई रोटी को लगाएंगे और जब फ्राई करेंगे तो ये आसानी से निकल जाए कटोरी से। तो इस तरीके से कटोरी को इसके ऊपर हम डाल देंगे ऑयल लगाने के बाद और इसे हम इसी शेप में बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं इसे पलट ले रही हूँ और जो एक्स्ट्रा आटा है आपको साइड में दिख रहा होगा उसका हम इस तरीके से प्लेट बना लेंगे और पूरे कटोरी का शेप हम इसे दे देंगे इस तरीके से। देखिए आटे का जो है, जो हमने बेला है वो बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है। तो फ्रेंड्स ये देख पा रहे होंगे हमने इसे कटोरी का शेप दे दिया, हल्का सा साइड से प्रेस कर लेंगे और उसके बाद हम इसे जो साइड का आटा है एक्स्ट्रा आटा उसे हम हटा लेते हैं इस तरीके से। अगर आप नहीं हटाएंगे तो जब आप इसे फ्राई करेंगे तो आप इसमें से कटोरी निकाल नहीं पाएंगे, वो फंस जाएगा। तो इस तरीके से बिल्कुल जो साइड का एक्स्ट्रा आटा उसे हटा लेते हैं। और एक यहाँ पे हम इस तरीके का चम्मच लेंगे फॉक का और इसे इस तरीके से होल सा कर देंगे ताकि जब हम इसे फ्राई करें तो ये जो कटोरी है वो फूले ना। तो इस तरीके से पूरे में अच्छे से हम इस तरीके से देखिए फॉर्क कर लेते हैं और ये तैयार है बिल्कुल इसी तरीके से और भी जो कटोरियों को हम बना के तैयार कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए चार कटोरी को हमने इस तरीके से तैयार किया। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो गैस पे हमने एक कढ़ाई में ऑयल डाला है। तेल का जो टेम्परेचर है बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा यहाँ पे डो डाला है हुआ है और देख पा रहे हैं तेल बहुत ज़्यादा हीट नहीं है। तो बस इसी तरीके का टेम्परेचर का हमें हीट ऑयल चाहिए। अब हम इसमें कटोरी को डाल देंगे और एक चम्मच की मदद से हल्का सा कटोरी को इस तरीके से नीचे की तरफ प्रेस करेंगे ताकि ऑयल अच्छे से इसमें भर जाए और जो साइड का जो हमने इसमें कटोरी का शेप दिया है आटे से वो अच्छे से सीख पाए। तो इसे हम थोड़ा सा सिकने देंगे ताकि ये जो इसका शेप है वो ले ले, उसके बाद हम कटोरी को निकालेंगे। तो अगर आप इसे फ़र्स्ट बार बना रहे हैं तो थोड़ा सा सावधानी से इसे बनाएँ क्योंकि तेल का छींटा भी पड़ सकता है। तो ये देखिए थोड़ा सा सिक चुका है, अब हम इसे निकालेंगे। तो इस तरीके से चिमटे की मदद से कटोरी को पकड़ेंगे और एक नाइफ़ की मदद से हम इसे, नाइफ़ की मदद से या फिर हम इसे चम्मच इस तरीके से साइड में करते जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक गलती की थी कि कटोरी को पूरे तरीके से कवर कर दिया था जिससे चिमटे से इसे मैं पकड़ नहीं पा रही थी। तो ये गलती आप ना करें, थोड़ा सा आप कटोरी से छोटा ही आप उसे जो साइड से आपने आटा लगाया है कटोरी से थोड़ा सा आप छोटा लगाएं, उसमें सेप दें। तो इस तरीके से देखिए मैंने कटोरी को निकाल लिया है और इसे हम अच्छे से चिमटे से मदद से पकड़ के सावधानी से साइड कर लेंगे और कटोरी को अब हम सिकने देंगे। अब ये इसका जो सेप है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा क्योंकि हमने इसे थोड़ा सिकने देने, सिकने के बाद ही इसमें से कटोरी निकाला है। इसे हमें बहुत ही अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेना है। और यहाँ पे देख पा रहे हो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे से ये हमारी katori chaat की जो कटोरी है बनके तैयार हो गया है। इसे निकाल लेते हैं और इसी तरीके से बाकी के जो कटोरियाँ हैं उसे भी हम फ्राई कर लेंगे। कटोरी के जगह पे आप इसे ग्लास में भी बना सकते हैं, तो मैं उसकी वीडियो आगे कभी अपलोड करूँगी। तो यहाँ पे देखिए सारी कटोरियों को हमने इस तरीके से बना लिया है और बहुत ही अच्छी ये katori chaat की कटोरी बनके तैयार हुई है। आप देख पा रहे हो कितना ज़्यादा ये क्रिस्प बना है, बहुत ही अच्छा बना है। इसे आप इस तरीके से बना के स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आपको चाट खाने का मन करे बस इसके अंदर की फीलिंग बनानी है। तो फ्रेंड्स दो कटोरी जो है वो मेरा ख़राब हो गया था, कटोरी निकालते वक्त वो ठीक से निकल नहीं पाया था, तो एक दो कटोरी ख़राब हो जाता है। अब हम इसके अंदर की जो फीलिंग है वो बनाएंगे। तो यहाँ पे एक बोल में मैंने तीन बड़े साइज़ के आलू लिए हैं, उबले हुए आलू हैं, छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे उबली हुई मूंग, हरी मूंग। इसे मैंने सोक कर लिया था, उसके बाद मैंने इसे थोड़ा सा बॉईल कर लिया ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। इसके बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए टमाटर, इसके साथ हम डालेंगे बारीक कटे हुए प्याज, हरा धनिया, आपको जो भी इसमें डालना वो डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़े से सेब भी बारीक कट करके डाले, थोड़े से मिठास के लिए आप इसमें अनार के दाने डाल सकते हैं। हरा धनिया मैंने इसमें डाला है, हरी मिर्च भी डाला है और इसके बाद हम इसमें नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार।
थोड़ा सा डालेंगे आमचूर पाउडर, इससे ये चटपटा बनेगा। और एक छोटी चम्मच मैंने इसमें डाला है भुना हुआ जीरा का पाउडर। थोड़ा सा मैंने इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है, ये कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर है। इन सब चीज़ों को अच्छे से हम यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। इसकी जो अंदर की फीलिंग है, जो हम कटोरी में भरेंगे, वो आप अपने अनुसार बना सकते हैं। आपको जो पसंद है वो आप इसमें डालिए, जो नहीं पसंद है वो कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये हमारा चटपटा सा फीलिंग बन के तैयार हो गया है। अब हम इसे कटोरी में फिल कर लेंगे इस तरीके से। देखिए, आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, ये फिलिंग भरने के बाद मैंने इसके ऊपर से फेंटी हुई दही डाली, जिसमें मैंने थोड़ा सा चीनी डाल के दही को फेंटा था। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे इमली की खट्टी मीठी चटनी। आप इसमें हरी चटनी भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला है। इसके बाद हम डाल देंगे इसमें भुना हुआ जीरा का पाउडर, थोड़ा सा नमक मैंने डाला है स्प्रिंकल करके। अब ऊपर से हम डाल देंगे बारीक सेव और ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया और उसके बाद फिर से हम थोड़ा सा खट्टा मीठा चटनी जो है इमली का ऊपर से डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स, तैयार हमारा चटपटा सा ये katori chaat. आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये katori chaat बनके तैयार होता है। कटोरियों को आप पहले से बना के रख सकते हैं और जब भी खाने का मन करे आप इसे तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने दो इस तरीके से सर्व किया है। तो फ्रेंड्स, अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नहीं है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं इसी तरह की और भी रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, बाय।